साथियो नमस्कार आज हम बात करेंगे ब्लड डोनेशन यानिकी रखदान सबसे पहले किस दिन रखदान दिवस मनाया जाता है यह दिन 14 जून को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन कारलेंड स्टिनर नाम के एक वेग्यानिक का जन्म हुआ था आगे जाकर ब्लड ग्रूपिंग की खोज की थी अब हम बात करते हैं ब्लड क्या है ब्लड हमारे सरीर का एक जरूरी हिस्सा है जो कनेक्टिव टिशू से बनता है जो टोटल बोडी वेट का लगबग 8% हिस्सा होता है और अब इसके अंदर दो बड़े भाग होते हैं पहला होता है प्लाज्मा जो 55% तक होता है दूसरा होता है ब्लड सेल्स जो लगबग 45% होती है जिसमें RBC, WBC और प्लेटलेट सामिल होती है प्लाज्मा जो भाग है उसमें 90% तक पानी होता है बाकी 7-8% जो प्लाज्मा प्रोटीन है और अधर सबस्टांस होते हैं किन-किन व्यक्तियों को या किस ग्रूप को जो ब्लड की जुरूर्थ पढ़ती है सबसे पहले है प्रेगनेंसी फिर जिन भी पेशिंट का बड़ा ओप्रेशन होता है उसके बाद थैलेसीमिया नाम की जो बिमारी है उन बच्चों के अंदर उसके बाद किड्नी फैलियर के जो पेशिंट है जो डायलसिस पे होते हैं उसके बाद रोड एक्सिडेंट के अंदर जो लोग घायल होते हैं और जो सीवियर एनीमिया के पेशिंट होते हैं उनको भी बलड की जुरूर्थ पढ़ती है जिनका हीमोगलोबिन 5 या 6 ग्राम तक होता है WHO ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा था कि किसी भी देश के पास उसकी जो कुल आबादी है उसका एक परतिसद जो हिस्सा है उसके बराबर बलड यूनिट हमेशा स्टोर होने चाहिए किसी भी मानविया या प्राकरतिक आपदा से लड़ने के लिए तो इस अनुसार हमारे देश की एक परतिसद आबादी मतलब 1.30.000.000 बलड यूनिट हमेशा स्टोर होने चाहिए लेकिन संसद में पेस की गई एक रिपोर्ट के मताबिक 23 मार्स 2018 को जो रिपोर्ट पेस की गई थी उसमें बताया गया कि अभी भी हमें 19 लाख बलड यूनिट की कमी है तो ये चिंता का विशे है कि इतनी बड़ी अबादी का देश फिर भी हमें जो एक परतिसद हिस्सा है बलड यूनिट के अंदर वो हम स्टोर नहीं कर पाते तो उसकी वज़य क्या है दो तिन बड़ी वज़य सामने आती है सबसे पहला या तो बहुत बड़े ग्रूप के अंदर या number of people के अंदर खून की कमी है जो बलड दे नहीं सकते दूसरा किसी भी परकार की ब्रांती जो उन्हें बलड देने के लिए रोकती है तीसरा है सब कुछ नॉर्मल होते वे भी बलड देना जरूरी नहीं समझते लोग आपने एकसर देखा होगा कि आपके पास कोई फोन कॉल या मैसेज आता है कि किसी भी हॉस्पिटल के अंदर इस ग्रूप का किसी खास ग्रूप का बलड उन्हें तुरंत चाहिए आपके एक यूनिट बलड की विज़े से एक वेक्ति की जान बच सकती है बलड डोनेशन के क्या फाइदे होते हैं नमबर वन हमारे स्रीर के अंदर हमारी जो RBC सेल है उसका लाइफ स्पान 120 दिन होता है 120 दिन के बाद वो खतम होके नई सेल बनती है तो अगर हम वो बलड किसी को जरूरत मन्द वेक्ति को देंगे तो उसकी जान बच सकती है दूसरा इससे हमारे स्रीर के अंदर कुछ जरूरी जान्चे हैं वो अपने आप हो जाती है जैसे हीमोगलोबिन है, BP है, वजन है और भी पांच परकार की जान्च जैसे हैपटाइटस B, हैपटाइटस C, HIV है, VDRL जो है सिफलिस के लिए और मलेरिया की जान्च होती है जब हम बलड देते हैं उसके बाद में बलड बैंक इन जान्च को करता है, अगर इन में से कोई भी चीज पोजिटिव आती है तो हमें फोन करके बताया जाता है कि आपके अंदर ये बिमारी है और आप इसका इलाज करवाईए और तीसरा जो सबसे बड़ा फाइदा है जब भी आप बलड डोनेट करते हो तो आपको बलड बैंक के कार्ड इशू करता है वो कार्ड 90 दिन तक वैलिड होता है और उस कार्ड के जरिए आप किसी भी जरूरत मंद व्यक्ति को बलड दिलवा सकते हो उसके बदले में आपक सबस के बीच होनी चाहिए वजन 50 किलो से जादा होना चाहिए हीमोगलोबिन 12.5 ग्राम से जादा होना चाहिए चोथा पिछला बलड दिये वे उनको 90 दिन से जादा का समया हो गया हो इसके साथ कुछ जरूरी बातों का आमें ध्यान रखना होता है बलड देने से पहले बल 20 गंटे तक कोई भी हैवी एक्सरसाइज नहीं करें अब कौन वेक्ति ब्लड नहीं दे सकता जैसे हैपेटाइटस बी और सी के जो मरीज है HIV के जो पेशेंट है या कैंसर के जो पेशेंट है या ऐसे लोग जिनोंने अपने सरीर पे टेटू बनवाए हो और उसको एक साल का समय नहीं हुआ हूँ भारत में टोटल 2760 ब्लड बैंक है जो ब्लड डोनेशन कैंप के जरिये ब्लड यूनिट को इकठा करते हैं और ये कैंप नॉर्मली कब लगाए जाते हैं किसी महापुरुस की जेनती या पुन्यतिती के दिन या किसी विशेश समारहो के दिन या किसी संस्ता या सहर का जब स्तापना दिवस होता है तब इसके अलावा निजी रूप से कोई विक्ति ब्लड बैंक में जाके ब्लड डोनेशन करता है जैसे अपने जनम दिन पे या सालगिरे के दिन ब्लड डोनेशन से जुड़िवी कुछ ब्रांतियां हमारे बीच में हैं जो की पूरुनतिय सत्य नहीं है जैसे एक बार ब्लड देने के बाद उस विक्ति में पर्मानेटली खून की कमी आजाएगी या उससे उसकी रोग परतियोधिक शमता कमजोर हो जाती है या उसका व सबसे बड़ी एक वज़े होती है कि जो ब्लड यूनिट की कमी होती है अब हम किस परकार इन ब्रांतियों का सच जो है वो जान कर ब्लड डोनेशन को बड़ावा दे सकते हैं आज हमारा देश युवाओं का देश है पचास परतिसद से जो अबादी है वो युवा अबाद है फ्रेश ब्लड जो होता है उसकी सबसे जरूरत होती है ब्लड देने की जो बैस्ट एज होती है वो 20 से 45 वर्स होती है क्योंकि इस दोरान हमारा हीमोगलोबिन और वजन उप्यूक्त होता है और हमें किसी भी परकार की कोई दवाईया नहीं चलती तो किस परकार तो उसे ब्रोंज मेडल दिया जाता है सरकार भी इसको बड़ावा देने के लिए अलग-अलग प्रयास कर रही है जैसे अगर कोई व्यक्ति ब्लड वैंक नहीं जा सकता ब्लड डोनेशन के लिए तो वहाँ पे मोबाईल वैन की फैसलिटी दी जाती है ताकि वहाँ पे जा झाल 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 झाल